आज हम बात करेंगे दर्शकों कि अगर आपकी जन्मपत्री में शनि और मंगल ये दोनों ग्रह साथ-साथ युति बनाकर किसी भी भाव में बैठे हैं तो किस तरह से हमारे जीवन पर प्रभाव देंगे। यहाँ इस वीडियो के अंदर इन दोनों के कारण आपकी ज़िंदगी में कितनी उथल-पुथल होने वाली है, ये इस वीडियो में मैं विस्तार से बताने वाला हूँ दर्शकों। तो बिना स्किप करे देखिएगा, और आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आपको विभिन्न तरह की बहुत मनोरंजक और रोचक जानकारी इस चैनल पर मिलने वाली है जो ज्योतिष से संबंधित है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, अगर आपकी जन्मपत्री में शनि और मंगल साथ-साथ बैठे हैं तो सबसे पहले तो वो आपके जीवन पे ये प्रभाव डालेंगे दर्शकों कि जब कभी भी आप अपनी ज़िंदगी की गति को बढ़ाना चाहेंगे ना, तो एकदम से कहीं ना कहीं से कोई स्थिति ऐसी आकर लगेगी जिसके कारण वो सारी गति, सारी स्पीड रुक जाएगी। यानी जब भी आप कोई नया काम शुरू करते हैं या फिर आप पूरे जोश के साथ कुछ नया शुरुआत करते हैं तो तुरंत ही कोई ना कोई अड़चने आ जाती हैं। अब ये अड़चने भी बड़ी अजीब तरह की होती हैं दर्शकों। ज़रूरी नहीं है कि वो अड़चने आपकी इस तरह की हों जो काम को रोक ही दें, लेकिन मुश्किलात बहुत ज़्यादा करती हैं, यानी काम को सरलता से होने नहीं देती हैं। उसका कारण है दर्शकों, युति ही ऐसी है। आप खुद सोचिए, शनि ग्रह और मंगल ग्रह दोनों आपकी जन्मपत्री में साथ-साथ बैठे हैं। बहुत तेज है दोनों के अंदर, बहुत ताकत है दोनों के अंदर, पर दोनों का प्रभाव थोड़ा अजीब सा है, थोड़ा अलग सा है। अजीब इसलिए बोला दर्शकों क्योंकि शनि ग्रह क्या करते हैं, शनि शनि धीरे धीरे जिंदगी का अनुभव बढ़ाते हैं, और मंगल ग्रह थोड़े जोशीले हैं, हर जगह चीज़ को बहुत ताकत के साथ आगे लेके चलते हैं। इसलिए कह रहा हूँ कि कहीं ना कहीं जैसे ही आप अपना जोश लगाते हैं, एकदम से शनिदेव सामने आ जाते हैं और आपको होश में ले आते हैं। इसलिए दर्शकों, ये युति आपको ज़िंदगी में अनुभवों की कोई कमी नहीं रहने देती है। अनुभव ऐसे ऐसे जो सामान्य व्यक्ति को होंगे ही नहीं। और यहाँ अनुभव के बारे में भी आपको एक बात बताऊं दर्शकों, बहुत ही गुप्त अनुभव कराती है ये युति। किस तरह के गुप्त अनुभव? अगर आप पर्सनल लाइफ में है ना, तो आपको तकरीबन सभी लोगों के सीक्रेट्स बता देगी, यानी खुद भी लोग आके आपको बताएंगे और आपको पता भी लग जाएंगे। इसका तात्पर्य ये रहा दर्शकों कि लोग आपसे बात करना पसंद करते हैं, लोग आपसे अपनी ज़िंदगी के सीक्रेट शेयर करना पसंद करते हैं। क्यों? क्योंकि ये युति ना आपको फ्रॉड करना नहीं सिखाती। अब देखिए, फ्रॉड ना हर जगह अलग-अलग टाइप का होता है। आप जिस ज़िंदगी में जी रहे हैं उसमें आप अपने संबंधों के साथ फ्रॉड नहीं करेंगे। वो संबंध आपके साथ क्या करेंगे ये तो मैं बताता हूँ अभी आपको, लेकिन आपके साथ जिसने भी अपना सीक्रेट शेयर किया कोई दिक्कत नहीं है। आप उस सीक्रेट को अपनी जान से ज़्यादा संभाल के रखेंगे। यही कारण है कि बहुत कम उम्र से लोगों की पर्सनल लाइफ की जानकारियाँ आपको मिलती रहती हैं, लेकिन इसका आपकी पर्सनल लाइफ पर थोड़ा सा डिफरेंट प्रभाव पड़ जाता है। दर्शकों, कैसा डिफरेंट प्रभाव पड़ता है कि अब आप अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर भी कभी-कभी बिना वजह ही ऐसा महसूस करने लगते हैं कि हमारी ज़िंदगी में ये दिक्कतें ना आ जाएं जो दूसरों की ज़िंदगी में आती हैं। दर्शकों, शनि मंगल आपको जो अनुभव दे रहे हैं वो सामाजिक तौर पर दे रहे हैं। आप अपनी पर्सनल लाइफ में अगर उसको अड़ाओगे ना, यानी बीच में उसको इन्वॉल्व करोगे ना, तो आपकी पर्सनल लाइफ में फिर वो परेशानियां आएंगी, अन्यथा नहीं आएंगी। क्यों? क्योंकि मंगल ने जो आपको लॉजिकल थिंकिंग दी है ना, हर चीज़ को बहुत डिटेल में समझने की ताकत, हर चीज़ को मैनेज करने की ताकत, हर चीज़ के अंदर इन्वॉल्व होकर पूरी ताकत से आगे बढ़ने की ताकत, ये बात आपके लिए बहुत सहायक होगी। तो अपनी पर्सनल लाइफ में भी आप उतने ही खुले दिमाग के हो जाइए जितना आप जब दूसरों से बातें करते हैं, जब लोग आपसे अपना सीक्रेट शेयर करते हैं ना, तो आप पाप और पुण्य के बीच में गैप नहीं करते। आप ये समझ जाते हैं कि कोई भी व्यक्ति किसी भी जगह पर अगर संलग्न है, यानी कि कहीं इन्वॉल्व है, तो उसकी कोई वजह है। उसकी जन्मपत्री में या उसके जीवन में कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे रहे होंगे जिसके कारण आज वो ये कार्य कर रहा है, तभी तो कोई व्यक्ति अपने सीक्रेट आपको बता पाता है दर्शकों। तो इसलिए शनि मंगल गुप्त सीक्रेट, जोश में आगे बढ़ना पर होश में ब्रेक लगाना, इन सब के बारे में बताते हैं। साथ ही ये दोनों मिलकर आपके जीवन में, आपके पारिवारिक जीवन के अंदर क्या प्रभाव डालते हैं ये बताता हूँ। दर्शकों, प्रेम संबंधों के बारे में बात करते हैं यहाँ पर कि अगर आप कभी किसी के प्यार में पड़ जाएं तो ये युति आप पर क्या प्रभाव डालेगी। सच बताऊं दर्शकों, इतनी आसानी से प्यार में पड़ते नहीं हो। क्यों? दिमाग बहुत ज़्यादा दे दिया ना ईश्वर ने, हर जगह दिमाग लगा लेते हो तो ज़रा दिल की कैटेगरी नंबर टू पर आती है। इसीलिए दिमाग से ही सामने वाले व्यक्ति को जांचना, परखना, ये आपको बहुत अच्छे से आता है। शनि धीरे-धीरे आपको ये कैपेसिटी दे देते हैं जिसके कारण आप सामने वाले को पूरी तरह से जज कर पाते हैं। और मंगल कहीं ना कहीं आपके अंदर एक ऐसा दिमाग भर देते हैं जिसके कारण आप सामने वाले की, मैंने कहा ना, सीक्रेट बातें समझ जाते हैं। क्योंकि अक्सर ज़िंदगी में कुछ लोग नहीं, बहुत सारे लोग अपनी असलियत छुपा के चलते हैं, लेकिन आप हो शनि मंगल की युति वाले व्यक्ति, इसलिए सामने वाले की छुपी हुई असलियत के अंदर क्या है ये जान लेते हो। फिर जब किसी से प्यार करते हो तो बहुत ज़्यादा गहराई से करते हो, अपने संबंधों को निभाने के लिए सब कुछ कर सकते हो। सेक्रीफाइस की तो पराकाष्ठा है, यानी आप अपना सब कुछ सामने वाले को दे सकते हैं, पर पहले दिमाग के हिसाब से उस चीज़ को एनालिसिस कर लेते हैं, क्योंकि आपको ना धोखा देना अच्छा लगता है और ना धोखा खाना अच्छा लगता है। इस मामले में ज़रा पूरा अलर्ट रहते हो दर्शकों। क्यों क्यों धोखा खाएं हम किसी से जब हम धोखा देना पसंद ही नहीं करते हैं। इसलिए इमोशंस में भी दिमाग और लॉजिकल थिंकिंग लगा लेते हो। अब इस युति का आपके कार्यशैली पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में बात करते हैं। दर्शकों, ये युति आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में लेके जाती है। किस तरह से लोगों के बीच में लेके जाती है? दो तरीके हो गए आजकल के ज़माने में तो, एक हो गया ऑनलाइन, दूसरा हो गया ऑफलाइन। और कमाल की बात है, शनि मंगल ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही चीज़ों में आपको तरक्की के रास्ते खोल देती है। बस आपको क्या करना है, आगे बढ़ना है। कभी-कभी इस युति के साथ मैंने कुछ लोगों को देखा है कि वो अपनी पर्सनैलिटी को बिना वजह ही इंट्रोवर्ट कर लेते हैं, यानी अपने आप को अंतर्मुखी। ऐसा इसलिए है दर्शकों, जैसे मैंने आपसे कहा ना कि बचपन से लोगों के गुप्त ज़िंदगी के बारे में जान जाओगे तो आपको कभी-कभी ना इस समाज के प्रति एक अंदरूनी क्रोध भर जाता है। आप कहते हो सब बेकार है। वहाँ पर इस शनि मंगल की युति को आपको संभालना है दर्शकों, क्योंकि अगर आप अपनी इस गतिविधि को अपनी ज़िंदगी में उतार लेंगे ना तो गलत हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, अपने कार्य क्षेत्र के अंदर जो एक काबिलियत दी है ना शनि मंगल ने, कौन सी काबिलियत? ये काबिलियत कि आप कहीं भी किसी भी तरह से लोगों से जुड़ सकते हैं, अटैच हो सकते हैं, उसे अपने कार्यशैली में इस्तेमाल कीजिए। अब देखिए ना, अगर आप मान लीजिए किसी जॉब को ज्वाइन करते हैं यानी नौकरी को, तो बहुत जल्दी वहाँ पर आप लोगों के साथ इतनी घनिष्ठता कर लेंगे कि लोग आपको नाम से जानेंगे। अक्सर आपने देखा होगा कि लोग बाय फेस तो एक दूसरे को याद रखते हैं, पर फेस भी याद रहे और नाम भी याद रहे, ये उसी का रहता है दर्शकों जो बहुत करीब चला जाता है। और आपके कुंडली में शनि मंगल ने ये काबिलियत दे दी कि आप लोगों के करीब चले जाएंगे। इसलिए कह रहा हूँ, अपने आप को अंतर्मुखी मत रखिए, दूसरों के लाइफ के एक्सपीरियंस को अपनी ज़िंदगी पे ला दिए मत। आपकी ज़िंदगी उनसे अलग है, आप सिर्फ एक श्रोता हैं, एक व्यूअर हैं, आप दूसरों की ज़िंदगी देख रहे हैं। क्या करें, शनि मंगल बहुत ज़्यादा दिखाते हैं दूसरे की ज़िंदगी, तो बस उस व्यूअर की तरह रहिए ना।
आप उसमें इन्वॉल्व मत हो जाइए कि कहीं हमारे साथ तो ऐसा नहीं हो जाएगा। दर्शकों, ये डर ना कभी-कभी शनि मंगल की युति के कारण ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ने देता, क्या पर्सनल लाइफ और क्या प्रोफेशनल लाइफ। लेकिन अगर आप डरे नहीं, जैसा कि मैं आपको परामर्श दे रहा हूँ, फिर मज़ेदार युति है ये। क्यों? क्योंकि बड़े तेज तर्रार ग्रहों की युति है ना ये, कोई सीधे साधे सरल ग्रहों की युति तो है नहीं, जिसे हम कहते हैं कि शुभ ग्रहों की युति। ये कहने के लिए तो अशुभ ग्रह हैं, पर दर्शकों कलयुग में काम बहुत आते हैं। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि आप नौकरी में लोगों के बीच में कमा लेंगे, ठीक ऐसे ही अगर आप कोई व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो शनि मंगल शुरुआत में आपका व्यापार चलने ही नहीं देंगे, आपका मन बहुत बुरी तरह से तोड़ देंगे, आपको लगेगा बहुत गलत डिसीजन हो गया, काम धंधा करना हमें आता ही नहीं है। लेकिन दर्शकों, जैसा मैंने आपसे कहा, अनुभव, अनुभव और अनुभव, ये इस युति की रीढ़ की हड्डी है। जब आपका काम नहीं चलेगा ना, तो फिर आप कहाँ घुसेंगे? गुप्त जगहों पर। आप वहाँ वहाँ से माल का अरेंज करेंगे, रॉ मटेरियल का अरेंज करेंगे, आप वहाँ वहाँ से कस्टमर्स का अरेंज करेंगे जहाँ लोग सोचते भी नहीं हैं। अब आप सोचिए, नई मार्केट बना ली, नया प्रोडक्ट लॉन्च कर लिया, नए तरीके से रॉ मटेरियल ले लिया, पर ये नया क्यों करना पड़ा? क्योंकि वो सब चल नहीं रहा था जैसे सबका चलता है। तो ये नेगेटिव के साथ पॉजिटिव भी है दर्शकों, कि आपकी जन्मपत्री के अंदर वो सब नहीं चलेगा जो सबकी ज़िंदगी में चलता है, क्योंकि आपको कुछ नया करना पड़ेगा। यही तो हैं शनि मंगल, नया करा के मानेंगे, कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी डालेंगे। अगर आप वही घिसे पिटे तरीके से व्यापार करना चाह रहे हो ना, तो भूल जाओ, आपका काम नहीं होने वाला। तरक्की तो बहुत दूर की बात है। इवन जॉब में भी, चाहे आप गवर्नमेंट जॉब में ही क्यों ना हो दर्शकों, अक्सर कुछ लोगों को एक गलतफहमी हो जाती है कि हम तो गवर्नमेंट जॉब में हैं, बस ठीक है, काम करते रहिए जो ऑर्गेनाइजेशन या डिपार्टमेंट हमें दे रहा है। ध्यान रखिएगा, अगर आपकी शनि मंगल की युति है और आप प्रमोशन चाहते हैं तो आपको आउट ऑफ द बॉक्स जाके काम करना पड़ेगा। आउट ऑफ द बॉक्स का मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि गैर कानूनी काम करना पड़ेगा, इसका मतलब ये है कि सरकारी विभाग में भी आपको परफॉर्मेंस दिखानी पड़ेगी। ये बात अलग है कि आपने दिखाई परफॉर्मेंस तो आपकी हो गई प्रमोशन, क्योंकि कई बार ये भी होता है दर्शकों, लोग परफॉर्म बहुत अच्छा करते हैं, प्रमोशन नहीं होती, पर आपकी ज़िंदगी में परफॉर्मेंस बेस्ड प्रमोशन है। यानी ज़िंदगी शनि मंगल ने इस तरह से बनाई है कि परफॉर्म करना ही पड़ेगा। पर्सनल लाइफ में भी ऐसे ही है। अब आप देखिए ना, आप जिस परिवार में पैदा हुए हैं वहाँ पर आप बचपन से परफॉर्म ही करते आ रहे हैं, हर जगह लोगों को प्रूव करते आ रहे हैं कि आप में काबिलियत है, तभी तो लोग इतना करीब आपके पास आ जाते हैं, तभी तो आपसे अपनी बातें कर लेते हैं और आप प्रूव कर भी पाते हैं बड़ी आसानी से। तो इसलिए परफॉर्मेंस बेस्ड कुंडली है आपकी, सिर्फ यही नहीं कि जो वसीयत में मिला उसे संभाल के बैठ गए।
अरे हाँ, वसीयत से दर्शकों शनि मंगल की युति की एक खास बात याद आई, लेकिन पहले एक बात बताऊंगा आपको। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि शनि ग्रह अकेले बारह भाव में बैठ के कैसा फल दे रहे हैं या शनि ग्रह का हमारी ज़िंदगी में किस तरह से प्रभाव रहता है, तो हमारी एक प्लेलिस्ट है जिसके अंदर शनि ग्रह से संबंधित वीडियोस हैं। ठीक ऐसे आप अगर ये देखना चाहते हैं कि मंगल ग्रह अकेले कैसा प्रभाव दे रहे हैं आपकी ज़िंदगी में, तो वो भी समझिए। उन वीडियोस को देख के खुद भी अपने आप जोड़ के देखिए तो कुछ समझ में आएगा कि अच्छा शनि मंगल ऐसे प्रभाव दे रहे हैं। और ये वीडियो तो मैं बता ही रहा हूँ आपको। साथ के साथ अगर आप हमारे चैनल पर आते हैं दर्शकों, तो आपको इतनी वैरायटी मिलेगी जिसके अंदर आपको अलग-अलग ग्रहों के बारे में भी जानकारी होगी, न्यूमरोलॉजी की भी जानकारी होगी, और तो और दर्शकों युतियों के साथ-साथ लगन और राशि से संबंधित बहुत डिटेल में प्लेलिस्ट दी हुई है। एक बार चैनल पर आइए तो सही, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और हाँ वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करे बिना आगे मत बढ़िएगा, ठीक है ना दर्शकों। अरे हाँ बढ़ जाइएगा, आप लोग कभी-कभी नाराज़ हो जाते हैं कि हम तो लाइक नहीं करेंगे, हम क्यों आगे बढ़ें। दर्शकों जैसा ठीक लगे आइए आगे बढ़ते हैं और बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि अगर जन्मपत्री के अंदर शनि मंगल हमारी कार्यशैली पर प्रभाव डाल रहे थे तो हम अपने व्यापार के अंदर यानी अपने काम धंधे में और अपनी जॉब में तरक्की कैसे पाएं। दर्शकों ये तो मैंने थोड़ा सा आपको भी थोड़ी देर पहले बताया था, साथ में मैं पर्सनल लाइफ के लिए ये बताने जा रहा था आपको कि आप जिस परिवार में प्रूव करते आ रहे हैं ऐसे ही समाज में भी आप प्रूव करते रहेंगे। इसीलिए ये युति आपको कभी-कभी समाज में बड़ा प्रतिष्ठित व्यक्ति बनाती है, पर ध्यान रखना प्रतिष्ठित व्यक्ति पर उंगलियां जरूर उठती हैं, यानी शनि मंगल कहीं ना कहीं मान सम्मान को लेके हमेशा एक खतरा बनाए रहते हैं। अब आप ही सोचिए ना दर्शकों, जिसके पास लोगों के इतने सीक्रेट हैं उसके ऊपर एक खतरा तो मंडराता ही रहेगा ना, क्योंकि जो आपको पसंद करते हैं वो भी बहुत हैं, उतना ही लोग जेलस भी तो करते हैं आपके साथ। कहीं ना कहीं लोगों को पता है कि आपके पास दूसरों के सीक्रेट हैं, तो ये थोड़ा खतरे वाला काम है। कोई बात नहीं, शनि मंगल की ताकत आपको बहुत अच्छे से इस खतरे को मैनेज करना सिखाती है। इसलिए जब भी मान सम्मान पर बात आए तो अपने शनि मंगल का प्रयोग कीजिए। ये दोनों युति मिलकर आपको कहीं ना कहीं लोगों से लड़ना भी सिखाती है। इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा कौन कितना करीबी है और कौन कितना दूर का व्यक्ति है। आप ज़्यादा परवाह नहीं करेंगे। अगर सामने युद्ध में कोई बहुत करीबी भी खड़ा है तो ज़्यादा ना शर्म कीजिए, क्योंकि आपकी कुंडली की ये युति कभी-कभी सोचने पे मजबूर करती है। क्यों? मैंने कहा ना, लॉजिकल एनालिसिस करते हैं धीरे-धीरे। पर यहाँ पर दर्शकों लड़ाई में ज़रा धीरे-धीरे मत चलिएगा, यहाँ पर इस्तेमाल कीजिए मंगल ग्रह का और शनि ग्रह का। कैसे?
शांतिपूर्वक, शनि शनि पूरी ताकत के साथ स्पीड बढ़ा दीजिए। जी हाँ, शनि शनि स्पीड बढ़ा दीजिए, क्योंकि धीरे धीरे जो चीज़ बढ़ती है ना और फिर जब पूरी ताकत के साथ इन्वॉल्व होती है तो सामने वाले की धज्जियां उड़ा देती है। तो ये शनि मंगल आपको किसी भी युद्ध में हारने तो नहीं देंगे। लेकिन दर्शकों, इस युति का एक बहुत बड़ा नेगेटिव पार्ट भी होता है जो इंसान की ज़िंदगी में मैंने देखा है। कई कुंडलियों में मैंने अनुभव किया है दर्शकों कि शनि मंगल मिलके आपको कभी-कभी ऐसा विचित्र व्यवहार करने पर मजबूर कर देते हैं कि लोग आपको पागल कहते हैं। क्षमा चाहूँगा इन शब्दों के लिए, लेकिन कुछ कारण है। अब इस पागल के पीछे भी ना दो वजह हो सकती हैं दर्शकों। एक तो ये कि सही में आपके क्रोध का स्तर बहुत ज़्यादा हो जाए। आप कभी-कभी बातें करते हुए ना पता ही नहीं लगता, सिर्फ अपने बारे में ही बातें कर रहे होते हैं। शनि मंगल इस तरह से कभी-कभी अहंकार भर देते हैं जो हमें दिखता भी नहीं है। देखिए, अपने अंदर है तो दिखने में थोड़ी दिक्कत तो होगी, लेकिन अगर थोड़ा सा आप शांतिपूर्वक सोचें ना, जो शनिदेव की ताकत है, तो आप समझ भी जाएंगे। फिर आप अपने आप को बदल भी पाएंगे, क्योंकि बदलाव तो आप एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन अगर आपने इस अहंकार को संभाला नहीं ना दर्शकों, यानी इसे सेल्फ रिस्पेक्ट तक रखिए, ईगो तक मत लाइए। मैं जानता हूँ बहुत पतली सी लाइन होती है इन दोनों के बीच में, पर शनि मंगल बड़ा कंफ्यूज कर देते हैं और इसलिए कभी-कभी आप अपने बनते काम को बिगाड़ भी देते हैं। ऐसा बोल देते हैं कि सामने वाला पूरी तरह से आपसे नफरत करने लगता है, या फिर ये कह देता है कि भाई पागल हो क्या आप। तो देखिए, इस तरह के कटु शब्द जब आपके लिए इस्तेमाल होते हैं, जबकि आप समाज में प्रतिष्ठा भी लेके चल रहे हैं, लोग अपने बारे में आपसे बात भी कर रहे हैं, अपनी पर्सनल लाइफ भी डिस्कस कर रहे हैं, फिर भी अगर अहंकार आ गया जो शनि मंगल के अंदर आ जाता है, तो उसको कंट्रोल करने का काम आपका। इसलिए कह रहा हूँ दर्शकों, ज़िंदगी में इस तरक्की को सर पे मत चढ़ने दीजिएगा कि बहुत सारे लोग हैं मेरे साथ तो जुड़े हुए, मैं जब भी ज़िंदगी में आगे बढ़ता हूँ या बढ़ती हूँ तो मेरे पास कोई कमी नहीं है, बहुत रिलेटिव्स हैं, बहुत दोस्त हैं, बड़े-बड़े ग्रुप्स के अंदर मैं इन्वॉल्व हूँ। गलतफहमी मत पालिएगा, आपकी एक गलती इस युति के कारण आपको सड़क पर ले आएगी। ध्यान रखिएगा, ये इस युति का सबसे बड़ा नेगेटिव पार्ट है। मैंने यहाँ पर बहुत सीनियर मोस्ट कॉरपोरेट लेवल पर जॉब करने वालों को बेरोजगार होते भी देखा है। क्यों? गुस्से में आकर कुछ बोल गए, बोल गए, किसको बोल गए? अपने इमीडिएट बॉस को बोल दिया। मैं जानता हूँ कि सही बात पे स्टैंड लेना चाहिए, लेकिन दर्शकों कभी-कभी डिप्लोमेसी भी ज़रूरी है। तो शनि मंगल यही कह रहे हैं आपसे कि यहाँ पर चुप हो जाना चाहिए था, पर यहाँ पर तो आपका सेल्फ रिस्पेक्ट थोड़ा सा ऊपर उठ के ईगो पे आ गया। अब क्या हो गया, इतना बड़ा और बहुत ही बढ़िया नौकरी चला गया।
मैं उसके लिए ये नहीं कह रहा आप ज़रूर से ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करें, लेकिन दर्शकों उस पल चुप हो जाते और बाद में सोचते तो आपको लगता कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हार्डली मैटर्स, इमीडिएट बॉस तो थोड़े दिनों में गायब हो ही जाएगा, जो एक्चुअल बॉस है वो हमें ढंग से जानता और समझता है। तो इसलिए कह रहा हूँ दर्शकों, ये जो जोश है, ये जो गुस्सा है, ये जो क्रोध है, इसे मिला के अहंकार मत बना लीजिएगा, नहीं तो ये युति आपके वैवाहिक जीवन को भी अस्त व्यस्त यहाँ तक कि नष्ट कर देगी और आपके करियर को भी। यानी ये ना दो धारी तलवार है, सामने वाले की तरफ भी नॉब है और नॉब आपकी तरफ भी है, यानी तलवार की नोक सामने भी है और आपकी तरफ भी है। तो जरा इत्मीनान से चलिए, कहीं ऐसा ना हो शनि मंगल आपके ही शरीर में वो तलवार घुसा दें। अगर आपको ये बात सही लगी ना दर्शकों, तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि क्या कहीं जीवन में ऐसा हुआ है, उम्र के किसी पड़ाव में ऐसा हुआ है, और शनि मंगल ने आपको अनुभव किस तरह के दिए। क्योंकि दर्शकों आप जो कमेंट्स देते हैं वो हम तो देखते ही हैं, साथ में हमारे अन्य दर्शक गण भी देखते हैं, तो इसीलिए उससे अनुभव बढ़ता है, सबका बढ़ता है। और ज्योतिष शास्त्र तो चीज़ ही ऐसी है जो अनुभव के अनुसार ज्ञान को बढ़ाता है। तो आपके कमेंट्स का हमें इंतज़ार तो बहुत रहेगा, साथ में वीडियो लाइक कर लीजिए अगर थोड़ी सी भी पसंद आई है तो, और चैनल नहीं सब्सक्राइब किया कीजिए ना। साथ में दर्शकों एक और चैनल भी है हमारा जिसका नाम है astrology और उपाय, उसे भी सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ पर भी आइए, वहाँ पर भी आपको विभिन्न वीडियो मिलेंगी और उपाय की तो बहुत ज़्यादा मिलने वाली हैं, आइएगा ज़रूर। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।